Namaskar Doston. दोस्तों, क्या झारखंड में भारतीय जनता पार्टी hemant soren से इस कदर घबरा गई है कि अब वो किसी भी तरह के दांव आजमाने में पीछे नहीं हट रही है? क्या हो रहा है मैं आपको वो बताता हूं। दरअसल दूसरे चरण में hemant soren की सीट पर मतदान है, बरहेट में मतदान है और hemant soren की सीट पर असम से पुलिस आई है। असम से पुलिस आई है, बिहार से पुलिस नहीं बुलाई गई, झारखंड में असम की पुलिस बुलाई गई है। क्यों बुलाई गई है आप समझ सकते हैं। झारखंड के सह प्रभारी कौन है? हिमंता बिस्वा शर्मा, और हिमंता बिस्वा शर्मा असम के मुख्यमंत्री हैं। आप इस पूरे प्रकरण को समझने की कोशिश करिए। HEMANT की सीट है बरहेट, वहां चुनाव हो रहा है, hemant soren sitting chief minister हैं और तमाम सर्वे, लोकपोल का, लोकनीति का, दैनिक भास्कर का, जितने भी सर्वे आपने अभी तक देखे हैं, हर सर्वे में इंडिया गठबंधन, महागठबंधन, jmm और कांग्रेस झारखंड में मजबूत नजर आते हैं। तमाम पत्रकार, ulta chasma के मंच पर भी तमाम झारखंड के जमीनी पत्रकारों ने यह दावा किया कि झारखंड में hemant soren वापसी कर रहे हैं और इसी वजह से बीजेपी बेचैन हो गई। तो बरहेट में असम की पुलिस तैनात कर दी गई है, असम की पुलिस को भेजा गया है। क्या कुछ हो रहा है झारखंड में मैं आपको वो बताता हूं। एक यूजर है एक्स के संजय वर्मा, उन्होंने ये खबर लिखी कि hemant soren जहां से चुनाव लड़ रहे हैं वहां असम पुलिस को क्यों लगाया गया। झारखंड से सटे पांच पड़ोसी राज्यों से भी चुनाव आयोग पुलिस मंगवा सकता था, लेकिन बारह सौ किलोमीटर दूर असम से पुलिस मंगवाना थोड़ा खटक रहा है। हिमंता बिस्वा शर्मा जो झारखंड में बीजेपी के सह प्रभारी हैं, असम पुलिस की कमान भी उनके हाथों में है। ये सवाल खड़े किए और इसके बाद इस एक्स के पोस्ट को झारखंड मुक्ति मोर्चा ने रीपोस्ट किया है और झारखंड मुक्ति मोर्चा ने लिखा कि और कोई साजिश बची हो तो उसे भी आजमा ले भाजपा, और कोई षड्यंत्र रचना हो तो रच ले, पर झारखंडी झुकेगा नहीं, झारखंड रुकेगा नहीं। अब दोस्तों आप समझ सकते हैं, जाहिर सी बात है, इतनी दूर से पुलिस बुलाने की क्या जरूरत है। आखिर असम पुलिस झारखंड में बरहेट सीट की घेराबंदी क्यों कर रही है? क्या hemant soren को परेशान करने के लिए? एक राज्य के निर्वाचित मुख्यमंत्री की सीट पर इस तरह का व्यवहार हो रहा है, बाहर से पुलिस बुलाई गई है। ऐसा कितने राज्यों में होता है? बीजेपी शासित जिन राज्यों में ऐसा होता है तो बीजेपी क्या कभी ऐसा होता है कि चुनाव आयोग ये निर्देश दे दे या आदेश दे दे कि कांग्रेस शासित किसी राज्य की पुलिस उस राज्य में मुख्यमंत्री की सीट पर भेजी जाएगी? आमतौर पर ऐसा नहीं देखा गया, लेकिन झारखंड में यह हो रहा है। हेमंत, हिमंता बिस्वा शर्मा जो सहप्रभारी हैं झारखंड में भारतीय जनता पार्टी के, पूरा चुनाव वो देख रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के लिए, उन्हीं के राज्य से पुलिस भेजी जाती है hemant soren की सीट पर। और अब सवाल है दोस्तों कि क्या चुनाव को प्रभावित करने की कोशिश है, क्योंकि चुनाव बरहेट में hemant soren लड़ रहे हैं, कोई सामान्य प्रत्याशी नहीं है, मुख्यमंत्री। और मुख्यमंत्री की सीट पर अगर इस तरीके का माहौल बनाया जा रहा है तो आप सोच सकते हैं कि बाकी नेताओं की सीटों पर क्या स्थितियां चल रही होंगी। फिलहाल इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। आप अपनी राय जरूर दीजिएगा और ulta chasma uc को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।